हेलो स्टुडेंट्स वेलकम बैक माई यूट्यूब चैनल बालोजी साइंस आज हम आप लोगों को सरीसरप वर्ग अथवा रिप्टेलिया वर्ग के बारें बताएंगे जिसके अंतरगत रिप्टेलिया या सरीसरप वर्ग का अर्थ क्या होता है सरिस्रप या रेप्टेलिया वर्ग के प्रमुख लक्षण कौन-कौन से हैं सरिस्रप या रेप्टेलिया वर्ग के प्रमुख जन्त कौन-कौन से हैं तथा उन जन्तूओं का वर्गी करण, आवास, आकृती, संडचना आदि के बारे में डीटेल में बताएंगे तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंतितक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब ज़र कर लेजिए तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले रेप्टेलिया या सरिसरप का अर्थ जान लेते हैं रेप्टेलिया का अर्थ है क्रीप अर्थात रेंगना कुल मिलाकर कहा जाए तो इस वर्ग में रेंगने वाले जन्तु पाये जाते हैं ये वास्तविक इस्थलिय जन्तु हैं इनकी त्वचा सुस्क तथा सूखी और सल्क युक्त होती है। मीसो जोईक युग में लगभग तीन सो लाख वर्सों तक भूमी पर इन जन्तुओं का अधिपत्त रहा। चलिए अब सरिस्रप या रिप्टेलिया वर्ग के कुछ प्रमुक लक्षणों को समझ लेते हैं। जिसमें से पहला लक्षण है ये प्रथम स्थलिय जन्तु हैं। अगला इनकी त्वचा खुड़दरी, सुस्क तथा स्रंगित होती है। अगला इनके सरीर के बाहर चारों और स्रंगित सलकों का बना बाह कंकाल होता है। अगला ये असमतापी होते हैं। अर्थात असमतापी का अर्थ है सीत रुधिर वाले स्थल्चर जन्तु होते हैं। अगला इनके प्रतेक पाद में पांच अंगुलियां होती हैं। जिन पर तेजव नुकीले नखर होते हैं। यानि नाखोन होते हैं। अगला शरीर सिर, गर्दन, धर्वा, पूँच में बटा होता है। अगला खोपड़ी एक कंदी होती है। अर्थात करोटी में केवल एक आक्सिपीटल कॉंडाइल होता है। अगला इन में स्वसन फेफड़ों द्वारा होता है। तथा क्लोम दरारे केवल भूण अवस्था में ही पाई जाती हैं। यानि केवल भूण अवस्था में क्लोम दरारे होती हैं, बाकी इनके अंदर फेफडे होते हैं, जिनके द्वारा ये स्विसन करते हैं। अगला, इनका अहर्दय आंसिक रूप से चार वेस्तमों में बटा होता है। अगला, इनके अंदे बड़े पीतक युक्त तथा खोल युक्त होते हैं। चलिए, अब रेप्टेलिया या सरीशरफ वर्गी के एकुछ प्रमुख जन्तुओं के बारे में जान लेते हैं। चिपकली, गिर्गिट, अजगर, नाग या कोबरा, वाइपर, मगरमच्च या क्रोकोडाइल्स, घडियाल, कचुवा, आधि प्रमुख जन्तु हैं। चलिए, अब इन में से कुछ जन्तुओं का वर्गी करण आवास, आकरिती, आकार और सनरचना को समझा देता हूं। तो पहला जन्तु है छिपकली या अंग्रेजी में इसे लिजार्ड कहते हैं। पहले इसका वर्गी करण जाल लेते हैं। जगत जन्त या एनिमेलिया, संग कार्डेटा, उपसंग वर्टीबरेटा, वर्ग सरीश्रप, गण इसकोयमेटा, वंस हेमिडक्टाइल्स। यहां घरों में दीवारों, छटों, आदि पर रेंगती हुई पाई जाती है। इसका सरीर लगभग 8 से 14 सेंटिमेटर लंबा वा भूरा सा होता है। सरीर सिर, गर्दन, धाड़ वा पूँच में बटा होता है। सिर पर एक जोड़ी नेत्र होते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, सिर के आगे की ओर बाह नासादवार तथा पीछे की ओर करण होते हैं। इसकी पूँच थोड़े ही आगात से तूट जाती है, अर्थात मुझ भंगुर होती है, जिसे स्वाविच्छेदन कहते हैं। तूटी पूँच के अस्थान पर कुछ ही दिनों में नई पूँच बन जाती है, जिसे पूँच का पुनरुद भवन कहते हैं। अर्थात इसमें पुनरुद भवन की छमता अधिक पाई जाती है, इसके पादों में पाँच पाँच पंजेदार अंगुलियां होती हैं, पादों में चिपचिपा सा पदार्थ होता है, जिससे चिपकिली दीवारों, पेडों आधि पर चिपकी रहती है। अब आते हैं अगले जन्तु मगरमच पर या क्रोकोडाइल्स पर यहां गहरी नदियों, बड़ी जीलों आधि में पाए जाते हैं, इनका सरीर भारी होता है, यह सबसे बड़े वर्तमान सरीसरप या रिप्टाइल्स हैं। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, इनका सिर लंबा वा तुंडा कार होता है, जिसके सिरे पर नासा द्वार होता है। इनके नेत्र बड़े वा उभरे होते हैं, इनकी तवचा मोटी वा चिमड होती है, तवचा पर मोटी मोटी सलके या स्केल्स पाई जाती हैं, सलकों के नीचे द्रहता के लिए हड़ी की प्लेटे होती हैं, पूछ लंबी तथा पार्श में चपटी होती है, इनके पाद या पैर छोटे होते हैं, अग्र पादों में पाँच पाँच तथा पष्च पादों में चार चार पंजेदार अंगुलियां होती हैं, इनका मुखद्वार, चौडा तथा जबडे मजबूत होते हैं मादा भूम में गड़े खोद कर अंडे देती है इसमें स्वसन फेफणों द्वारा होता है अब आते हैं अगले जन्तु कचुआ पर तो पहले इसका वर्गी करण जान लेते हैं जगत एनिमेलिया, संग कार्डेटा, उपसंग वर्टीब्रेटा, महा वर्ग चत्तुस्पादा, वर्ग सरिस्रप, गड कीलोनिया, वन्स ट्रायोनिक्स तो ये तो हुआ कच्च्वे का वर्गी करण अब कच्च्वे की आकार, आकृती, संवरचना, आधी के बारे में डीटेल में बता देता हूँ यहां भारती नदियों या स्वच्छ जल में पाया जाता है इसका सरीर बड़ा तथा खोल द्रण होता है सरीर सिर, गर्दन, धड़ वा पूँच में बटा होता है धड़ के पिछले छोर पर पुच्छ होती है, इसका खोल अस्थिल प्लेटों का बना होता है सरीर के प्रिष्ट तल पर कैरोपस तथा अधर तल पर एलाश्ट्रोन होता है इसके उपर अनेक क्रिष्ट होते हैं इसकी ग्रीवा, अथवा गर्दन, चाप नुमा और प्रत्याकरसी होती है पाद छोटे होते हैं तथा पादों में जाल पाये जाते हैं और पाद नखर युक्त होते हैं यहां सत्र से बचने के लिए अपने सिर, ग्रीवा, पाद वा पूँच को कैरोपस के अंदर खींच लेता है यहां जली ये वनस्पति को खाता है अर्था जल में पाई जाने वाली वनस्पतियों को भोजन के रूप में प्राप्त करता है नेत्रों पर पलके होती हैं, मादा जल से बाहर मिट्टी में अंडे देती है अर्था जल में अंडे नहीं देती है आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच कि आप सभी लोगों ने इतना प्यार दिया और मेरे वीडियो को देखा और मुझे ऐसी जगह पर लाकर खड़ा किया कि मैं आप लोगों के लिए कुछ कर सकूँ आसा है आप लोगों का प्यार सदा हमारे साथ ऐसे ही बना रहेगा और हम बालोजी से जुड़े सभी टॉपिक्स के वीडियो आप लोगों तक पहुँचाते रहेंगे बहुत से लोगों का कहना है कि वीडियो में इंग्लिस भी हो तो दोस्तों आगे से मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि हिंदी और इंग्लिस दोनों मिलाकर मिक्स करके वीडियो बनाऊ अब इस वर्ग का अगला खतरनाक जनतु है साप जिसके बारे में हम अगले वीडियो में आप लोगों को बताएंगे जिसके अंतरगत सापों के लक्षण कौन-कौन से होते हैं बिस वाले साप कौन-कौन से हैं और बिना बिस वाले साप कौन-कौन से होते हैं विसाक्त या विसहीन सापों की पहचान कैसे की जाए सर्पदंस का उपचार कैसे किया जाए आद के बारे में डीटेल में बताएंगे तो मेरे अगले वीडियो की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में वेल आइकन को भी प्रेस कर लिजिए ताकि अगले आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए धन्यवाद